बेरोजगारों के लिए बड़ी खुशखबरी है। आपको बता दें, अभी तक अलग अलग भर्ती परीक्षाओं की तैयारी को लेकर के प्रदेश भर से बेरोजगार अभ्यर्थी असमंजस की स्थिति में रहते थे कि हम किस भर्ती परीक्षा की तैयारी करें, क्योंकि हर भर्ती परीक्षा का सिलेबस अलग अलग। सरकार के द्वारा आपकी इस समस्या के समाधान का प्रयास कर दिया गया है। मुख्यमंत्री के द्वारा कैबिनेट मीटिंग में फैसला किया गया है कि प्रदेश में गैर तकनीकी पदों के लिए होने वाली सभी भर्तियों के लिए अब एक ही परीक्षा आयोजित की जाएगी और इस परीक्षा का नाम दिया है समान पात्रता परीक्षा। नए साल से बेरोजगारों का सरकार की तरफ से बेरोजगारों के लिए एक बड़ा तोहफा ये होने वाला है। नमस्कार, आप देख रहे हैं GYANDHARA_HARSOLI_CHANNEL। समान पात्रता परीक्षा के बारे में विस्तार से जानने के लिए आप लगातार जुड़े रहे हमारे साथ में। इसी के साथ यदि आपकी शिक्षा रोजगार से जुड़ी कोई समस्या है तो आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं। आपके कमेंट के आधार पर मैं आपकी समस्या के समाधान का पूर्ण प्रयास करूँगा। देखिए साथियों, समान पात्रता परीक्षा, कैट जैसी परीक्षाएं, नीट जैसी परीक्षाएं, सिविल सेवा जैसी परीक्षाएं, एक परीक्षा के माध्यम से अनेक विभागों में प्रशासनिक अधिकारियों की नियुक्ति की जाती है। उसी फॉर्मूले को अब अप्लाई किया है राजस्थान सरकार ने और इस समान पात्रता परीक्षा की जो नोडल एजेंसी, इसको कंडक्ट जो कराने वाली एजेंसी है, वो राजस्थान अधीनस्थ एवं सेवा चयन बोर्ड को रखा गया है। राजस्थान अधिनस्थ एवं सेवा चयन बोर्ड प्रत्येक वर्ष इस समान पात्रता परीक्षा का आयोजन कराएगा। एक बार जो अभ्यर्थी इसमें अपीयर हो गया, उसके अंकों की वैधता तीन वर्ष तक रहेगी। इसमें शामिल होने के लिए अधिकतम प्रयासों की कोई सीमा नहीं है। कोई भी बेरोजगार अभ्यर्थी कितने बार भी इस पात्रता परीक्षा को दे सकता है। तो बेरोजगारों के लिए सरकार की तरफ से बड़ा तोहफा है। मानसिक रूप से जो बेरोजगारों का प्रेशर है वो कहीं हद तक इससे कम होगा कि आपको अब प्रत्येक विभाग में जाने के लिए एक सिलेबस पढ़ना होगा। आपकी एक तैयारी अब हर भर्ती परीक्षा, भर्ती परीक्षा में काम आने वाली है। एक बार आप यदि इस टेस्ट को दे लेते हैं तो आप अधीनस्थ सेवा के अंतर्गत आने वाली जितनी भी तमाम भर्तियां हैं उनमें आप पात्र हो जाएंगे। तो ये बड़ी अपडेट है कि ये समान पात्रता परीक्षा एक बार वर्ष में आयोजित होगी और इसके अंकों की वैधता अधिकतम तीन वर्ष तक रहेगी। गैर तकनीकी जितने पद हैं उनके लिए लागू की जा रही है। सरकार के द्वारा वित्त विभाग के पास इसके संबंध में फाइल को भेज दिया गया। वहां से अप्रूवल मिलते ही प्रदेश में नव वर्ष में बेरोजगारों को ये तोहफा जल्दी मिलने वाला है। तो ये बड़ी अपडेट है बेरोजगारों के लिए।
कि समान पात्रता परीक्षा, आपको बता दें, लगभग 20 से ज़्यादा ऐसी भर्तियां, 20 से ज़्यादा विभागों की ऐसी भर्तियां हैं अधीनस्थ सेवा के अंतर्गत जिनको इस समान पात्रता परीक्षा में सरकार के द्वारा शामिल किया जा रहा है। समान पात्रता परीक्षा आपको बता दें एक चरणीय बहुविकल्पी प्रश्न पत्र पर आधारित होगी। कैबिनेट की बैठक से अनुमति मिलने के बाद में सरकार के द्वारा इसकी फाइल को वित्त विभाग के पास भेजा गया। तो बड़ी अपडेट है। फिर भी इसके रिलेटेड यदि आप विस्तार से जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। मैं आपकी कमेंट के आधार पर, आपकी क्वेरी के आधार पर इसके बारे में विस्तार से अगली वीडियो में, अगली सीरीज की वीडियो में लेकर आऊँगा। फिर भी यदि शिक्षा रोजगार से जुड़ी आपकी कोई समस्या तो आपका कमेंट करके बताइएगा और हमारे GYANDHARA HARSOLI यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। इसके अलावा प्रत्येक अपडेट के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आज की इस स्पेशल वीडियो में साथियों बस इतना ही। नमस्कार।